एक बुजूर्ग औरत मर गई, यम्राज लेने आये, औरत ने यम्राज से पूछा, आप मुझे स्वर्ग ले जाएंगे या नर्ग? यम्राज बोले, दोनों में से कही नहीं, तुमने इस जन्म में बहुत ही अच्छे कर्म किये है, इसलिए मैं तुम्हें सीधे प्रभू के धाम ले जा रहा हूँ, बुजूर्ग औरत खुश होगी, बोली धन्यवाद, पर मेरी आप से एक विनती है, मैंने यहां धर्ती पर सबसे स्वर्ग नर्ग के बारे में बहुत सुना है, मैं एक बार इन दोनों जगहों को देखना चाहती हूँ, यम्राज बोले, तुमारे क काया, नर्क में बुजूर्ग औरत ने जोर जोर से लोगों के रोने की आवाज सुनी, वहां नर्क में सभी लोग दुबले पतले और बिमार दिखाई दे रहे थे, औरत ने एक आदमी से पूछा, यहां आप सब लोगों की ऐसी हालत क्यों है, आदमी बोला, तो और कैसी हा आये है, हमने एक दिन भी खाना नहीं खाया, भूग से हमारी आत्माएं तड़प रही है, बुजूर्ग औरत की नजर एक विशाल पतिले पर पड़ी, जो कि लोगों की कट से करीब सौ फिट उचा होगा, उस पतिले के ऊपर एक विशाल चम्मच लटका हुआ था, पतिले बहुत ही स्वादिष्ट खीर से हर समय भरा रहता है, बुजूर्ग औरत ने एरानी से पूछा, इसमें खीर है, तो आप लोग पेट भर के ये खीर खाते क्यों नहीं, भूग से क्यों तडप रहे हैं, आदमी रो रो कर बोलने लगा, कैसे खाये, ये पतिला सौ फिट उच है, हम में से कोई भी उस पतिले तक नहीं पहुच पाता, बुजूर्ग औरत को उन पर तरस आ गया, सोचने लगी, बेचारे खीर का पतिला होते हुए भी भूग से बेहाल है, शायद इश्वर ने इन्हें यही दंड दिया होगा, अब यमराज बुजूर्ग औरत से बोले चलो, हमें देर हो रही है, दोनों चल पड़े, कुछ दूर चलने पर स्वर्ग आया, वहाँ पर बुजूर्ग औरत को सब की हसने वखिल खिलाने की आवाजे सुनाई दी, सब लोग बहुत खुश दिखाई दे रहे थे, उनको खुश देखकर बुजूर्ग औरत भी बहु लोगों से पूछा, इस पतिले में क्या है? स्वर्ग के लोग बोले कि इसमें बहुत टेस्टी खीर है, बुजूर्ग औरत हैरान होगी, उनसे बोली पर ये पतिला तो 100 फिट उचा है, आप लोग तो इस तक पहांची नहीं पाते होंगे, उस हिसाब से तो आप लोगों को पेड भर के खीर खाते है, आरत बोली पर कैसे? पतिला तो बहुत उचा है, व्यक्ति फिर बोला, तो क्या हो गया पतिला उचा है तो? यहाँ पर कितने सारे पेड है? हमने इन पेडों की लकडी ली, उसको काटा और एक विशाल सीडी का निर्मान किया, उस लकडी की सीडी और नर्क मनुश्यों के हाथ में ही सौप रखा है, चाहे तो अपने लिए नर्क बना ले, चाहे तो अपने लिए स्वर्ग, इश्वर ने सबको एक समान हालातों में डाला है, उसके लिए उसके सभी बच्चे एक समान है, वो किसी से भेदभाव नहीं करता, वहाँ नर्क म पेड़ पौधे सब थे पर वो लोग खुद ही आलसी है उने खीर हाथ में चाहिये वह कोई कर्म नहीं करना चाहते कोई मेहनत नहीं करना चाहते इसलिए भूक से बिहाल है क्योंकि यही तो इश्वर की बनाई इस दुनिया का नियम है जो कर्म करेगा मेहनत करेगा उसी को वीडियो को लेकर आपकी क्या राई है नीचे कमेंट करके जरूर बताएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होते इस वीडियो को लाइक करेगा शेर करेगा जाद सजादा लोगों तक और ऐसे ही और भी इंस्पिरेशनल वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें हमा पेच को धान्निवा